आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन बोल रहा है five beats per second are heard when a tuning fork is sounded with a sonometer wire under tension with the length of sonometer wire is either 0.95 meter और 1 मीटर, ठीक है। 0.95 मीटर का होता है वायर का लेंथ, तब भी 5 beats पर second सुनाई दे रही है, और जब 1 मीटर कर देते हैं उस लेंथ को, मतलब 0.5 सेंटीमीटर इंक्रीज कर देते हैं, तब भी जो beats है वो 5 beats पर second ही सुनाई दे रही है। तो हमें बताना है जो tuning फोर्क है उसकी फ्रिक्वेंसी क्या होगी, ठीक है, जिससे हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, जिससे beats प्रोड्यूस हो रही है, उसकी फ्रिक्वेंसी बताना है कितनी है। सो यहाँ पर अगर देखें तो क्योंकि बोल रहा है कि जो tuning fork है sonometer के, दोनों वायर की लेंथ पर सेम दे रहा है, ठीक है, beats जो है सेम है। तो यहाँ पर हम अगर देखें तो जो लैम्डा की वैल्यू निकल के आएगी, अगर हम ये मान लें कि वायर की लेंथ एल है, ठीक है, तो लैम्डा इक्वल्स टू यहाँ से आ जाएगा लैम्डा इक्वल्स टू इसकी वैल्यू आ जाएगी टू एल, ठीक है। अगर यहाँ पर देखें इसको, इसको हम इस तरह समझ सकते हैं, let's say कि एक वायर है, थोड़ा बड़े व्यू में हम देख रहे हैं इसको। अगर इसको हम यहाँ पर क्लैम्प करें, कुछ ऐसा समझते हैं, ठीक है, तो जो इसमें अगर इसकी लेंथ एल है तो इसमें जो वेव प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, साउंड वेव अगर हम मान के चलें, तो उसका जो वेवलेंथ होगा वो कुछ इस तरह से दिखेगा हमें, ठीक है। तो अगर देखें तो एक वेवलेंथ क्या होती है, एक वेवलेंथ अगर देखें तो एक वेव स्टार्ट करे पॉइंट जीरो से, लेट से पॉइंट ए है, ये ए पॉइंट से स्टार्ट कर रही है, तो पहले मीन पोजीशन के ऊपर जाएगी, फिर रिटर्न होके मीन पोजीशन पे आएगी, फिर नीचे की तरफ जाएगी और फिर ऊपर की तरफ, मतलब फिर रिटर्न होके मीन पोजीशन पे आ रही है। तो ए से बी गई, बी से सी गई, ठीक है। तो ए से सी तक की जो डिस्टेंस है इसको हम क्या बोलते हैं, वन वेवलेंथ बोलते हैं, ठीक है, इसको लैम्डा बोलेंगे, वन वेवलेंथ। अब यहाँ से सी के बाद क्या करेगी वो, जैसा कि ए से बी तक का पाथ था, फिर से वो अगेन वो रिपीट करेगी। तो जो रिपीट करने से पहले तक का जो पाथ है, एक पाथ है, ठीक है, वो क्या है, वेवलेंथ हो गई। तो अगर इसकी लेंथ यहाँ पर देखें, जो वेव यहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है, इसको अगर देखें तो ये कितनी है, सिर्फ हाफ है, लैम्डा की कितनी है, हाफ है। तो यहाँ पर लैम्डा कितना है, L by lambda by two है, तो इसलिए लैम्डा की वैल्यू कितनी आ गई, टू एल के इक्वल आ गई, ठीक है। सो अब यहाँ पर देखें जो फ्रिक्वेंसी के साथ रिलेशन होता है लैम्डा का क्या होता है, लैम्डा इक्वल टू होता है सी बाई न्यू के।
या एफ़ अगर हम यहाँ से एफ़ से हम डिनोट करें तो एफ़ के। क्योंकि यहाँ पर स्पीड जो है लाइट की स्पीड के इक्वल नहीं है, वेलोसिटी को लेंगे let's say we velocity है तो इसको हम we by F लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ लाइट नहीं है कि जो कि स्पीड के आ, मतलब तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रही है, तो ऐसा नहीं है, तो यहाँ पर इसलिए हम वी यहाँ पर यूज़ करेंगे। सो यहाँ से आ जाएगा v equals to lambda into F के, ठीक है, ये इक्वेशन हो गई फर्स्ट। अब चूंकि लैम्डा की वैल्यू टू एल है तो यहाँ पर हम पुट कर सकते हैं इसकी value, so F equals to आ जाएगा v divide by two L के, ठीक है, ये इक्वेशन हो गई हमारी सेकेंड। अब हम दोनों के लिए निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें निकालना क्या है, हमें यहाँ पर निकालना है tuning fork की फ्रीक्वेंसी कितनी है, ठीक है। सो दोनों वायर के लिए निकाल लेते हैं। फर्स्ट केस हमारा ये है, जब वायर की लेंथ मान लेते हैं L equals to या L one equals to zero point nine five metre है, तब इसमें कितनी फ्रिक्वेंसी इसकी कितनी है, तो F equals to आ जाएगा V divide by two times of zero point nine five, ठीक है। सो ये आ जाएगा V divide by one point nine के। Second केस में क्या है, L की वैल्यू हमारी चेंज हो रही है, let's say L two, L two equals to कितना है, वन मीटर। सो यहाँ से F equals to आ जाएगा, इसको एफ वन बोल देते हैं और इसको F two. So F two equals to हो जाएगा V divide by two times of one, ठीक है, सो ये हो जाएगा we by two के इक्वल। अब हमारे पास दो वैल्यू आ गई है, एफ वन और एफ टू की वैल्यू हमें मिल चुकी है। अब हम यहाँ पर यूज़ करेंगे beats का इक्वेशन। सो चूंकि बीट क्या होती है, बीट देखें अगर यहाँ बोल रहा है फाइव beats पर second है, बीट इक्वल्स होता है mod of F minus F. ये जो एफ है यही हमें कैलकुलेट करना है। ये एफ जो कैपिटल एफ है यहाँ पर, ये है फॉर्क की फ्रिक्वेंसी, ठीक है, फ्रिक्वेंसी ऑफ फॉर्क। और ये जो एफ है ये एफ वन और एफ टू है। चूंकि यहाँ पर अगर देखें तो डिनोमिनेटर की वैल्यू किसकी, एफ वन की कम है, ठीक है, सो इसलिए एफ वन की वैल्यू ग्रेटर देन है एफ टू से, F one is greater than F two, तो इसलिए हम यहाँ पर दो, यहाँ पर दो केस बनेंगे beats के। फर्स्ट जो बनेगा वो होगा फाइव, क्योंकि beats की वैल्यू फाइव है तो फाइव बीट पर second, तो फाइव इक्वल्स टू हो जाएगा, एफ की वैल्यू पहले लिखेंगे तो एफ वन माइनस एफ, ये इक्वेशन लेट से थ्री, और दूसरा होगा फाइव इक्वल्स टू हो जाएगा एफ माइनस एफ टू के, और ये होगा इक्वेशन फोर, ठीक है, इक्वेशन फोर। अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे और हमें एफ की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। सो या इसको, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करते हैं इस तरह, now from equation third and fourth, थर्ड और फोर्थ को सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर सिर्फ मैथमेटिकल पार्ट है, सिर्फ मैथ बची है। तो एफ और एफ वन और एफ टू की वैल्यू पुट कर देंगे और यहाँ से सॉल्व करेंगे दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद हमें मिल जाएगा एफ की वैल्यू। सो जो एफ की वैल्यू सॉल्व करने के बाद आएगी वो क्या आएगी, एफ इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास 195 हर्ट्ज के, ठीक है। ये होगी फोर्क की फ्रिक्वेंसी जो कि sonometer वायर की है, ठीक है। सो ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन में देख सकते हैं फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।